हे गाईज वेलकम बैक टू माई यूट्यूब चैनल वायनेट लाइफस्टाइल दोस्तों हम सभी को अक्सर ये सला मिलती है कि अपनी डाइट में जादा से जादा फलो और सबजियों को शामिल करें इसके सेवन से शरीर अंदर से तंदुरूस्त बनता है ऐसे में बड़े से लेकर बच्चे तक अपने खाने में फल और जादा तर सबजियों का इस्तमाल करते हैं शरीर की आंतरिक तंदुरूस्ती मचबूत करने के साथ साथ बाहर से भी तुचा की रंगत निखारना बेहर जरूरी होता है बहरी तवचा की रंगत निकारने के लिए बजार में कई ऐसे प्रकार के फलो से बने फेस पैक मिल जाते हैं पर क्या आप चानते हैं कि सबजियों से बने फेस पैक के इस्तिमाल से भी आपकी स्किन खिल उड़ती है इसके लिए आपको जादा मेहनत करने की जुरत बिल्कुल भी नहीं है आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी सबजियों से बने कुछ ऐसे फेस पैक के बारे में जिनकी मदद से आप अपनी स्किन को बेहती ग्लोइंग बना सकती हैं तो चलिए जानते हैं नमबर एक खीरे का फेस पैक दोस्तो इसे बनानी के लिए आपको आदा खीरा लेना होगा इसके साथ ही चोथाई कब ठंडी ग्रीन टी भी ले सकते हैं इससे ऐसे करें त्यार इससे बनाने के लिए सबसे पहले खीरे को चिल कर पीस लें इसके बाद इसमें ठंडी ग्रीन टी को मिलाकर चहरे पर लगाएं तक्रीबन 10 मिनट के बाद आपको चहरा वाश कर लेना है आप इसका इस्तमाल हफ्ते में एक बार कर सकते हैं ऐसा करने से आपके फेस पर नैचरल ग्लो बनेगा नमबर 2 टमाटर का पैक दोस्तो टमाटर का पैक त्यार करने के लिए आपको एक टमाटर का प्लंप चाहिए इसके साथ ही एक टी स्पून गुलाब जल और चुथाई टी स्पून नीम्बू के रस्की आपको जुरुद पढ़ सकती है इसे ऐसे करे त्यार एक कटोरी में इन सभी चीजों को अच्छे से मिलाकर मसाच करें तक्रीबन 5 मिनट तक मसाच करने के बाद इसे 15 मिनट के लिए अपने चेहरे पर लगा रहने दें उसके बाद नॉमल पानी से अपने फेस को वाश कर लें नमबर 3 पालक का फेस पैक दोस्तो इसे त्यार करने के लिए आपको एक साफ की हुई पालक की थोड़ी सी पतियों की जुरुत पड़ेगी इसके साथ ही इसमें मिलाने के लिए आपको आधा केला चाहिए होगा इसे ऐसे करें त्यार इस पैक को त्यार करने के लिए सबसे पहले इन दोनों चीजों को मिक्सी में पीस लें और इसका स्मूथ पेस्ट बना लें इसके बाद इसे 10 मिनट के लिए चहरे पर लगाएं 10 मिनट के बाद अपने चहरे को गुन-गुने पानी से वाश करें आप 15 दिनों में एक बार इसका इस्तिमाल जरूर करें अपकी स्किन की सारी प्राब्लम्स दूर होंगी और आपकी स्किन नैच्चरल ग्लो करेगी तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो उमीद करती हूँ मेरी ये जानकरी आपको पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले फिर मिलूंगी एक न्यू वीडियो के साथ तब तक के लिए टेक केर एंड बाबाई